हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल इनोवेशन इंजिनियरिंग आइडियाज दोस्तो आज हम आपके लिए बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक लेकर आए हैं जिसका नाम है एरिया कैल्कुलेट ओफ इर्रेगुलर शेप और प्लॉट अगर कोई भी हमारा प्लॉट है उसका शेप थोड़ा अलग है 90 डिगरी पर नहीं है आप जो उसको आसानी से कैल्कुलेट नहीं कर सकते तो आज हम वही प्रॉब्लम को आपकी सॉल्फ करेंगे बहुत ही आसान तरीके से तो दोस्तो तो शुरू करते हैं इस वीडियो को तो आप कैल्कुलेट करेंगे जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह हमारे एक शेप है दोस्तो जो कि जिसकी सारी डाइमेंशन अलग है जो कि एक इर्रेगुलर इस तीस को हम इर्रेगुलर शेप कहते हैं तो दोस्तो इसकी इधर से अलग डाइमेंशन है इधर से अलग है इधर से अलग है तो हम इनको किस तरह से solve पर सकते हैं इस वीडियो में देखते हैं तो दोस्तो जो हमारा area होता है basic इसका formula क्या होता है कि length को जब हम multiply कर देते हैं उसकी width यह उसकी breadth से तो हमें एक simple shape का area मिल ज करेंगे इस irregular shape का तो दोस्तो हम एक method से निकालते हैं जिसके इसका नाम है mean method यानि कि हम length का mean निकालेंगे और width का mean निकालेंगे और आपस में उसको multiply कर देंगे तो जैसा कि आप देख रहे हमारी length क्या थी दोस्तो यह हमारी length है 10 और यह 2 तो जब इसको plus कर लिया तो यह 2 हो हम इसको solve पर लएंगे तो 9.4 आये 12.28 आया इसी तरह से अब जो इसका answer आएगा यह इस figure का दोस्तो एरिया निकल आया एक और बात दोस्तो जो की जानने आपके लिए ज़रूरी है यह जो है यह एपरोक्स है ना की accurate यह जो एरिया निकल के आया यह एपरोक्स निकल के आया लेकिन लगबग भी बहुत करीब होता है बहुत जादा अलग नहीं होता है यही इसका formula है दोस्तो कि अगर हमें को irregular निकालना है तो हम उसका mean निकालेंगे तो length का mean हमने यहां निकाल लिया था दोस्तो two से divide करके mean निकाल लेते हैं और इसी तरह से इसका width का निकाल लिया औ और हमने इससे solve कर लिया तो हमारे पास इसका irregular shape का area आ गया अगर दोस्तो आप इसका proper भी निकालना चाहते हैं तो अभी बहुत आसान है आपको बस क्या करना है उस figure के अंदर यह देखना होगा कि हमारी proper figure कैसे बन रही है जैसे ही अगर मैं बात करूँ इसी figure की तो दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को subscribe करें और आपको इस वीडियो में कुछ भी बुरा लगा हो तो जरूर हमें comment करके जरूर बताएं कि आपको क्या बुरा लगा है दोस्तो अगर आप भी अपना house design हमसे करवाना चाहते हैं तो आप भी ह हमें अपने plot का size दे सकते हैं क्योंकि हम house design भी करते हैं तो thanks for watching दोस्तो thank you so much